कि विल्कम डॉल लास क्लास में लोग डिसी मोटर पड़े थे और आपको कुछ होमवग दिया गया थे नोट्स में तो जो पहला कोशन था वो यह है कि एक डिसी मोटर है डिसी मोटर की स्टैक का इसके बार में कुछ बताया नहीं है तो हम लोग इसको सेप्रिक्टी एकसाइड़ेट मानके चलेंगे और उसमें चार पोल है टर्मिनल वोल्टेज आपको 400 वोल्ट दिया हुआ है तो सेप्रिक् करेंट की वैलू दिया हुआ है 100 अम्टेर और आरे दिया हुआ है 0.15 और हमसे पुछाए इवी तो इवी कैसे निगल सकता है सिंपल एक्वेशन में बने है रहा बीती इक्वल टो इवी प्लस आई यार ब्रस कॉंटेट के कोज़ जी करने तो इवी इक्वल टो वी ते यानि 400 माइनस आई यार यानि 100 इंटू 0.15 तो 400 माइनस पंद्रह तिंसो पचासी वोल्ट एक हैं यह है बैक यह मैं इसी में ज़ करते हैं इबी इंटू आइए कर देते हैं तिंसो पचासी इंटू 100 यानि 38.5 किलो वाट तो बहुत सिंपल प्रॉब्लम था नेक्स कॉश्चन देखते हैं सकेंड कॉश्चन में कर रहा है कि एक डीसी मोटर है त्री से एक बार मोटर के टाइब के बार में नहीं पता है तुम्हों से पर इटलेक्स अलिन माने में फोर पोल है बेव बाइंडिंग है मतलब एक एकोल टू टू और करहें कि स्लॉट्स 65 है और प्रतिक स्लॉट में 6 कंडेक्टर है तो यहां से लो टोटल कंडेक्टर निकाल सकते हैं 65 इंटू 6 अब कर्णे के मतलब कि अगर्विस्टि निकालना है तो देखेक्ट से आपको यह आइडिया हो जाएगा कि actually जो circuit है उससे हम लोग e b निकाल लें और e b के फर्फुला z t phi n upon 60 a से n निकाल सकते हैं सिंब तो equation निक्वेशन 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 न bt equal to e b plus i a r n therefore e b equal to bt bt कितना है 250 minus i a r n आई ये कितना 60 into 0.15 ठीक है तो ये कितना हो जाएगा 9 ये 9 हो जाएगा तो 250 minus 9 241 volt ठीक है ये e b आगया नो सिंज e b equal to z p 5 n upon 60 a ठीक है अब यह आप यापको क्या पता है ये पता है न 65 slot है परते एक slot में छेकन रटा है तो यह जाएगा 65 into 6 into p number of pole core into 5 flux 20 into 10 to the power minus 3 n निकालना है upon 60 into 2 ठीक है यहां से कर आप n निकालेंगे तो value आएगी 9.6 point something अगया है तो इस तरह से question बन गया आपका है ठीक है नेक्स कोशन देखते है एक लास्ट कोशन जो उसमें है वो यह आपका कि ए 6 pole DC machine has 300 conductors and each conductor is capable of carrying 80 ampere without excessive temperature rise तो जो given दिया हुए data pole equal to 6 j equal to 300 and each conductor is capable of carrying 80 ampere मतलब परते एक conductor से 80 ampere maximum current जा सकते हैं यह यह जो current है यह नहीं है आई यह होता है total current जो जाता है परते एक conductor से मतलब परते एक ब्रांच का current है उसको हम लोग आई लिख सकते हैं ग्रेंतल कि ऐड़ें अवाए और ले व्लक्स पर फ्रैंट ग्रेंट लाइत टींडेंड पर्पर दू जीरो गॉल प्रफवाइब आंद मशीन था यह लाइन अट माशीन आप抉ट्यार अ खुलिये धाग दीसी मशीन से इंपा कोशन था अब निकानना क्या कहें आपको calculate the total current मतलब IA आपसे पूँछ रहा है EMF मतलब EB पूँछ रहा है या EA जो ही कही पूँछ रहा है Power developed Power developed Mechanical power developed या जो ही है Power developed in the armature Power developed in the armature मतलब क्या हो गया EB into IA या EA into A Power developed in the armature मतलब यह हो And Electromagnetic Torque TEM इपके मोटरी Electromagnetic Torque If the armature conductors are अगर armature conductor A part में वे बाउंड़ और B part में लैप होगा है तो पहले हम लोग वे बाउंड़े मांग करके बनाते हैं एक बार फिर से Machine के टाइप का कोई जिक्र नहीं है मतलब एक टेक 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 एज Separately Excited तो देखिए सब कुछ बहुत सिंपल है Torque निकालने का एक extra है वांगी तो सब कुछ सही है तो इसमें जो डाटा है हमारे पास उससे हम लोग करका कर सकते हैं तो ई भी तो निकाल सकते हैं तुरह तमी ED Equal to ZP5N upon 68 तो Z कितना है आपका 300 इंटु P कितना है 6 5 0.015 ZP5N N कितना है 1800 ZP5N upon 60 इंटु A एक कितना है वे बाइडिंग के रिए तो ये value अब पाक को आ जाएगी 400 5 4.0 5 अब देखे IK भी निकल देगा वे बाइडिंग है मतलब दो पैरलल पात मतलब ये 300 कंड़क्टर को दो पैरलल पात में अरेंज़ किया ये मतलब एक में तेर्स हो और एक में तेर्स हो ये इस तरह से 500 कंड़क्टर हैं और परतेक से करेंट इतना 80 जो मैक्सिमूम जा सकता है तो यहां पर करेंट इतना हो तो आई ए विल्दी 160 आंपेर तो आपको 405 निकल गया EB निकल गया और IA निकल गया 160 आंपेर ठीक है सिंस टू पैरल पात नेक्स्ट थर्ड बोलना है पावर डेवलप्ट इन आडमे इच्छर मतलब EB इंटू IA यह कितना हो जाएगा 405 इंटू 160 यह हो जाएगा आपको 64800 वाट मतलब 64.8 किलोवाट ठीक है और उसके बाद आपसे पुछा है PEM PEM Electromagnetic Taut Electromagnetic Taut निकलने का दो दो तरीका है या तो आप KA5 IA से निकल दीजे या आप ऐसे तो निकल सकते है EB इंटू IA अपॉन ओमेगा एम से तो क्योंकि T इंटू ओमेगा निकोल EB इंटू IA तो अगर इससे निकालेंगे तो इसमें थोरा सा एक लफ रहा है हो जाएगा EB कितना है आपका EB इंटू IA तो निकाली चुके है 46,800 डिवाड़े बाद अमेगा को लिख सकते है 2Pi इंटू N Small N और यहाँ पे Capital N है तो यह होता है 2Pi तो यह जाएगा 64,800 अपन 2Pi इंटू एटीन हंड्रेड बाई 6 एटीन हंड्रेड बाई 60 यानि इंटू 60 यह Small N यहाँ लेते हैं आपको जो N है Capital N है तो उसको Small N में करने के लिए दिवाड़े बाई 60 करेंगे तो यह बहले हो आजाएगी आपको 64,800 इंटू 60 डिवाड़े बाई 343.77 निट्रन मेंटर अगर आप K5 आईए से लिए करेंगे तो भी यह बहले हो आएगी तो हमने यह देखा कि अगर मशीन वेव बाउंडेड है तो पावर कितना डिवलप फोड़ा है वो देखे और एलेक्ट्रमानेटरी टॉड़ कितना जन्रेट फोड़ा है हो देखे 343.77 अब इसी कोशन का जो सेकेंड पार्ट है उसमें आपको यही सब चीजे निकालना है बट टेकिंग एज लैप गनेक्टर बीबाट बीबाट में लैप कनेक्टर है और लैप कनेक्टर ने आपको पता है कि नंबर ओफ पैडल पाथ बिकम सिप्ट नंबर ओफ पोल्स तो मतलब कि 6 पैडल पाथ होगे और 300 कनेक्टर है मतलब परदेख पाथ में कितने होगा पचास पचास होगा ठीक है यह कुछ ऐसे और आप इसको ऐसे लिए सकते है इस कन्डिशन में फिर हम लोग सब कुछ निकाले तो यहां पर सिर्फ एक ही वैलू चैन्जाओगी यहां 600 हो जाएगा तो अगर यहां से इबी निकालेंगे तो यह बी पार्ट का इबी आपको जाएगा 135 बॉर्ट ठीक है उन्हा भी चाहिए उसका बाहितरी होगा तो 405 प्रटे 3 112 आयए कितना अगड़ प्रते क्से मैक्सिम करें 80A 80A 80 प्रस 80 प्रस 80 प्रस 80 कितना लेगा 800 उन्हे 6 450 80 इंतु 6 इकवाल to 480 एम्पेर एक बाद फिर अगर है अगरह औरो या इच्वी आई एनिकालें तो 135 इंतु 480 अगर हमलो 135 into 4800 करेंगे तो भाइज हो कितनी है 64800 किलोवर्ट और वहां से अगर टॉर्ट निकालेंगे तो फिर से यही वैल्यू आगी कोई N तो वही है तो यहां कोशन तो बन गया लेकिन यहां से प्राइम कॉट्रिन निकल रहा है कि चाहे लेक वइंडिंग हो या वेंडिंग हो ना तो elektromagnetic power जो developed हुआ है उस पर कोई फ़रक परेगा और ना ही बागे और भी कॉषिंस होंगी PSB मिम्ड़ा में या च प्राइम में तो उनको आप प्रैक्टिस कीजिए ठैक्टिस कीजिए कि मैंने स्वी टी में दिखाया आपको कि पूछा है और भी कोशन्स कमप्रिशन्स में पूछते हैं तो इनको प्रैक्टिस कीजिए नेक्स्स क्लास में हम लोग करेक्टरिस्टिक्स और डीसी मोटर इस्टार्ट करेंगें ठीक है थैंक्यों